Hello everyone, welcome to nextgen IRCTC YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम आपको भारत देश की टॉप स्पीड वाली ट्रेनों के बारे में बताने जा रहे हैं। इनकी खासियत यह है कि ये चलती नहीं, दौड़ती हैं। और अगर आपको इस खबर के बारे में और जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दी गई है, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि भारतीय रेलवे दुनिया के सबसे बड़े और सबसे तेज़ रेलवे नेटवर्क में से एक है, जिसकी कुल क्षमता प्रतिदिन 15 लाख से भी अधिक यात्रियों को ले जाने की है। वहीं भारत सरकार ने निकट भविष्य में देश में सेमी हाई स्पीड ट्रेन और हाई स्पीड बुलेट ट्रेन शुरू करने का भी फैसला किया है। वर्तमान में भारतीय ट्रेनें गति प्रतिबंधों यानी कि स्पीड रेस्ट्रिक्शंस और पुराने बुनियादी ढांचे के कारण अपेक्षाकृत धीमी गति से चलती है, लेकिन अगर एक बार नई और बेहतर रेल लाइनें बिछ गईं तो फिर अलग-अलग रूटों पर हाई स्पीड ट्रेनें चलाने में दिक्कत नहीं होगी। इसको लेकर सरकार काफ़ी प्रयास भी कर रही है। हालांकि फ़िलहाल देश में ऐसी कई ट्रेनें हैं जो काफ़ी स्पीड से चलती हैं, जिनके बारे में बहुत कम लोगों को ही जानकारी होगी। तो आइए जानते हैं देश की टॉप स्पीड वाली कुछ ऐसी ट्रेनों के बारे में जिनमें सफ़र करना काफ़ी सुविधाजनक होता है और यात्री अपने गंतव्य तक बहुत ही जल्द पहुंच जाते हैं। दोस्तों, पहले नंबर पर वंदे भारत एक्सप्रेस है। बता दें कि रेल मित्र ऐप के मुताबिक वंदे भारत एक्सप्रेस वर्तमान में भारत की सबसे तेज यात्री ट्रेन है। इसकी टॉप स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा है और यह ट्रेन नई दिल्ली से वाराणसी और दिल्ली से कटरा के बीच चलती है। इस ट्रेन की खासियत यह है कि सभी डिब्बों में स्टेनलेस स्टील की कार बॉडी होती है, जिसमें sliding footsteps, on board train control computer और रिमोट मॉनिटरिंग के साथ स्वचालित दरवाजे लगे होते हैं। वहीं दूसरे नंबर पर गतिमान एक्सप्रेस है। साल 2016 में लॉन्च हुई गतिमान एक्सप्रेस को उस समय तक भारत की सबसे तेज ट्रेन के रूप में जाना जाता था, जब तक कि वंदे भारत एक्सप्रेस लॉन्च नहीं हो गई थी। इस ट्रेन की टॉप स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटा है और यह ट्रेन दिल्ली से झांसी के बीच चलती है। वहीं यह निश्चित रूप से भारत की सबसे शानदार ट्रेनों में से एक है। और तीसरे नंबर पर नई दिल्ली भोपाल शताब्दी एक्सप्रेस है। आपको बता दें कि नई दिल्ली भोपाल शताब्दी एक्सप्रेस भारतीय रेल नेटवर्क में सर्वोच्च प्राथमिकता वाली ट्रेनों में से एक है। 2016 में गतिमान एक्सप्रेस के लॉन्च होने से पहले तक यह ट्रेन लंबे समय तक भारत की सबसे तेज ट्रेन बनी रही थी। इसकी टॉप स्पीड 150 किलोमीटर प्रति घंटा है और यह ट्रेन नई दिल्ली से हबीबगंज भोपाल के बीच चलती है। और साथ ही चौथे नंबर पर मुंबई नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस है। आपको बता दें कि राजधानी एक्सप्रेस ट्रेनें भारतीय रेलवे में सर्वोच्च प्राथमिकता वाली ट्रेनें हैं। उसमें भी मुंबई नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेनों में से एक है। इस ट्रेन की टॉप स्पीड 140 किलोमीटर प्रति घंटा है और इसके अलावा एक और ट्रेन है नई दिल्ली कानपुर शताब्दी एक्सप्रेस, जो कि 140 किलोमीटर प्रति घंटा की अधिकतम गति से चलती है। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये खबर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और रेलवे जुड़ी और जानकारी के लिए nexgen IRCTC YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.